खबर पटना से, जहाँ पर पत्रकार नगर थाने में भीषण आग की घटना सामने आई। तो वहीं थाने में 50 से अधिक पुलिसकर्मी मौजूद रहे। तो वहीं फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाने की यह कोशिश जारी है। कई डॉक्यूमेंट्स जलकर इस दौरान खाक हुए, इसकी भी जानकारी मिली है। तो लगातार अपडेट फिलहाल ये कि पत्रकार नगर थाने में जहाँ भीषण आग लगी तो फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंचती है और आग बुझाने की ये कोशिश जारी है। और जानकारी है कि जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त 50 पुलिसकर्मी इस थाने में मौजूद थे। आग पर काबू पाने की यह फिलहाल कोशिश जारी है। और हमारे साथ हमारे संवाददाता उत्कर्ष लगातार हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। उत्कर्ष, देखिए आग लगने की अगर घटना की बात करें तो पत्रकार नगर का थाना है। हालाँकि कहा यह जा रहा है कि आग बुझाने की फिलहाल कोशिश जारी है, उसको लेकर के फिलहाल क्या अपडेट है और पुलिसकर्मी जो कि कहा जा रहा है पचास से अधिक संख्या में यहाँ पर मौजूद थे, फिलहाल वो सभी सुरक्षित हैं।
बिल्कुल देखिए, पटना में सुबह आठ बजे पटना से सटे पत्रनगर पत्र पत्रकार नगर थाने में जो है वो आग लग गई। आगजनी की खबर सामने आई। शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आगजनी जो है वो हुई। हालाँकि इस, इस वक्त कह सकते हैं कि जब ये आगजनी हुई तब वहाँ पर करीब पचास से ज़्यादा पुलिसकर्मी मौजूद थे। थाना के अंदर कई अहम दस्तावेज थे, क्योंकि कई एफ I R की कॉपी होती है, कई दस्तावेज होते हैं, ये तमाम चीज़ें जल गई। शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग ज़रूर लगी, लेकिन फायर ब्रिगेड की दमकल की करीब आठ गाड़ियों ने कह सकते हैं कि आग पर काबू पा लिया है। फिलहाल तमाम चीज़ें ठीक हैं, किसी के हताहत की खबर नहीं आई है। लेकिन कह सकते हैं कि मौके मौके पर जो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर हैं वो पहुंचे, वहां पर तमाम चीज़ों का खुद निरीक्षण कर रहे हैं और सीसीटीवी को खंगाल के देखा जा रहा है, जो सीसीटीवी बचे हुए हैं कि किस तरीके से ये आगजनी हुई, आग कैसे लगी, क्या शॉर्ट सर्किट एक कारण था, क्या जानबूझकर आग लगाई गई, इन तमाम पहलुओं पर अब जाँच शुरू हो गई है।
हम्म हम्म बिल्कुल देखिए तमाम चीजों को लेकर के जांच जरूर की जा रही है, लेकिन अगर पुलिसकर्मियों की बात की जाए तो फिलहाल किसी प्रकार की कोई हताहत होने की कोई खबर अब तक तो सामने नहीं आई है।
अंकुर।
और आग बुझाने में कितना समय लग सकता है, क्या फायर ब्रिगेड की ओर से कोई अपडेट अब तक सामने आया है?
अब बिल्कुल अंकुर, देखिए आग बुझा ली गई है। करीब डेढ़ घंटे की जद्दोजहद के बाद जो आग पर है वो काबू पा लिया गया था। दमकल की आठ गाड़ियां जो हैं वो मौके पर पहुंची थी। सबसे बड़ी बात ये थी कि जो फायर ब्रिगेड का स्टेशन था वो पत्रकार नगर थाने के निकट था, यानी कि बगल में ही था, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी नहीं हुई। दमकल की गाड़ियों ने करीब एक घंटे के अंदर आग पर काबू पा लिया। किसी भी पुलिस के हताहत की खबर नहीं। अंकुर।
चलिए बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी को साझा करने के लिए। पत्रकार नगर थाने में ये भीषण आग लगी है और इसके साथ ही आपको बता दें कि फिलहाल फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने की आ, कोशिश की गई। हालांकि आग पर फिलहाल काबू पा लिया गया और आ, किसी भी पुलिसकर्मी के हताहत होने की खबर नहीं है। पत्रकार नगर का यह थाना जहां पर भीषण आग लगती है और जानकारी है कि जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त पचास से अधिक पुलिसकर्मी इस थाने में मौजूद थे और फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची, आग बुझाने की कोशिश की गई। वजह की अगर बात की जाए तो फिलहाल शॉर्ट सर्किट वजह माना जा रहा है, जिसकी वजह से यहां पर यह आग लगती है और यह घटना हुई है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि कई डॉक्यूमेंट्स ऐसे जो कि इसमें जलकर खाक हुए हैं। पत्रकार नगर का यह थाना यहाँ पर ये भीषण आग लगती है और शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग लगी थी। हालांकि पुलिसकर्मी जो कि यहाँ पर मौजूद थे वो फिलहाल सभी सेफ हैं और कई डॉक्यूमेंट जरूर यहाँ पर जलकर जरूर खाक हुए और फायर ब्रिगेड के द्वारा आग पर काबू पा लिया गया है।
खबर पटना से, जहां पर पत्रकार नगर थाने में भीषण आग की घटना सामने आई, तो वहीं थाने में 50 से अधिक पुलिसकर्मी मौजूद रहे, तो वहीं फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने की यह कोशिश जारी है। कई डॉक्यूमेंट्स जलकर इस दौरान खाक हुए, इसकी भी जानकारी मिली है। तो लगातार अपडेट फिलहाल ये कि पत्रकार नगर थाने में जहां भीषण आग लगी तो फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंचती है और आग बुझाने की ये कोशिश जारी है। और जानकारी है कि जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त 50 पुलिसकर्मी इस थाने में मौजूद थे। आग पर काबू पाने की फिलहाल कोशिश जारी है। और हमारे साथ हमारे संवाददाता उत्कर्ष लगातार हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। उत्कर्ष, देखिए आग लगने की अगर घटना की बात करें तो पत्रकार नगर का थाना है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि आग बुझाने की फिलहाल कोशिश जारी है, उसको लेकर के फिलहाल क्या अपडेट है और पुलिसकर्मी जो कि कहा जा रहा है पचास से अधिक संख्या में यहां पर मौजूद थे, फिलहाल वो सभी सुरक्षित हैं।
बिल्कुल देखिए, पटना में सुबह आठ बजे पटना से सटे पत्रनगर पत्र पत्रकार नगर थाने में जो है वो आग लग गई। आगजनी की खबर सामने आई। शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आगजनी जो है वो हुई। हालांकि इस, इस वक्त कह सकते हैं कि जब ये आगजनी हुई तब वहां पर करीब 50 से ज़्यादा पुलिसकर्मी मौजूद थे। थाना के अंदर कई अहम दस्तावेज थे, क्योंकि कई एफ I Rs की कॉपी होती है, कई दस्तावेज होते हैं, ये तमाम चीज़ें जल गई। शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग ज़रूर लगी, लेकिन फायर ब्रिगेड की दमकल की करीब आठ गाड़ियों ने कह सकते हैं कि आग पर काबू पा लिया है। फिलहाल तमाम चीज़ें ठीक हैं, किसी के हताहत की खबर नहीं आई है, लेकिन कह सकते हैं कि मौके मौके पर जो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर हैं वो पहुंचे, वहां पर तमाम चीज़ों का खुद निरीक्षण कर रहे हैं और सीसीटीवी को खंगाल के देखा जा रहा है, जो सीसीटीवी बचे हुए हैं कि किस तरीके से ये आगजनी हुई, आग कैसे लगी, क्या शॉर्ट सर्किट एक कारण था, क्या जानबूझकर आग लगाई गई, इन तमाम पहलुओं पर अब जाँच शुरू हो गई है।
हम्म हम्म बिल्कुल देखिए तमाम चीजों को लेकर के जांच जरूर की जा रही है, लेकिन अगर पुलिसकर्मियों की बात की जाए तो फिलहाल किसी प्रकार की कोई हताहत होने की कोई खबर अब तक तो सामने नहीं आई है।
अंकुर।
और आग बुझाने में कितना समय लग सकता है, क्या फायर ब्रिगेड की ओर से कोई अपडेट अब तक सामने आया है?
अब बिल्कुल अंकुर, देखिए आग बुझा ली गई है। करीब डेढ़ घंटे की जद्दोजहद के बाद जो आग पर है वो काबू पा लिया गया था। दमकल की आठ गाड़ियां जो हैं वो मौके पर पहुंची थी। सबसे बड़ी बात ये थी कि जो फायर ब्रिगेड का स्टेशन था वो पत्रकार नगर थाने के निकट था, यानी कि बगल में ही था, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी नहीं हुई। दमकल की गाड़ियों ने करीब एक घंटे के अंदर आग पर काबू पा लिया। किसी भी पुलिस के हताहत की खबर नहीं। अंकुर।
चलिए बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी को साझा करने के लिए। पत्रकार नगर थाने में यह भीषण आग लगी है और इसके साथ ही आपको बता दें कि फिलहाल फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने की आ, कोशिश की गई। हालांकि आग पर फिलहाल काबू पा लिया गया और आ, किसी भी पुलिसकर्मी के हताहत होने की खबर नहीं है। पत्रकार नगर का यह थाना जहां पर भीषण आग लगती है और जानकारी है कि जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त पचास से अधिक पुलिसकर्मी इस थाने में मौजूद थे और फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची, आग बुझाने की कोशिश की गई। वजह की अगर बात की जाए तो फिलहाल शॉर्ट सर्किट वजह माना जा रहा है, जिसकी वजह से यहां पर यह आग लगती है और यह घटना हुई है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि कई डॉक्यूमेंट्स ऐसे जो कि इसमें जलकर खाक हुए हैं। पत्रकार नगर का यह थाना यहाँ पर ये भीषण आग लगती है और शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग लगी थी। हालांकि पुलिसकर्मी जो कि यहाँ पर मौजूद थे वो फिलहाल सभी सेफ हैं और कई डॉक्यूमेंट जरूर यहाँ पर जलकर जरूर खाक हुए और फायर ब्रिगेड के द्वारा आग पर काबू पा लिया गया है। खबर पटना से, जहां पर पत्रकार नगर थाने में भीषण आग की घटना सामने आई, तो वहीं थाने में 50 से अधिक पुलिसकर्मी मौजूद रहे, तो वहीं फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने की यह कोशिश जारी है। कई डॉक्यूमेंट्स जलकर इस दौरान खाक हुए, इसकी भी जानकारी मिली है। तो लगातार अपडेट फिलहाल ये कि पत्रकार नगर थाने में जहां भीषण आग लगी तो फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंचती है और आग बुझाने की ये कोशिश जारी है। और जानकारी है कि जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त 50 पुलिसकर्मी इस थाने में मौजूद थे। आग पर काबू पाने की यह फिलहाल कोशिश जारी है। और हमारे साथ हमारे संवाददाता उत्कर्ष लगातार हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। उत्कर्ष, देखिए आग लगने की अगर घटना की बात करें तो पत्रकार नगर का थाना है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि आग बुझाने की फिलहाल कोशिश जारी है, उसको लेकर के फिलहाल क्या अपडेट है और पुलिसकर्मी जो कि कहा जा रहा है पचास से अधिक संख्या में यहाँ पर मौजूद थे, फिलहाल वो सभी सुरक्षित हैं।
बिल्कुल देखिए, पटना में सुबह आठ बजे पटना से सटे पत्रनगर पत्र पत्रकार नगर थाने में जो है वो आग लग गई। आगजनी की खबर सामने आई। शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आगजनी जो है वो हुई। हालांकि इस, इस वक्त कह सकते हैं कि जब ये आगजनी हुई तब वहां पर करीब 50 से ज़्यादा पुलिसकर्मी मौजूद थे। थाना के अंदर कई अहम दस्तावेज थे, क्योंकि कई एफ I Rs की कॉपी होती है, कई दस्तावेज होते हैं, ये तमाम चीज़ें जल गई। शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग ज़रूर लगी, लेकिन फायर ब्रिगेड की दमकल की करीब आठ गाड़ियों ने कह सकते हैं कि आग पर काबू पा लिया है। फिलहाल तमाम चीज़ें ठीक हैं, किसी के हताहत की खबर नहीं आई है। लेकिन कह सकते हैं कि मौके मौके पर जो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर हैं वो पहुंचे, वहां पर तमाम चीज़ों का खुद निरीक्षण कर रहे हैं और सीसीटीवी को खंगाल के देखा जा रहा है, जो सीसीटीवी बचे हुए हैं कि किस तरीके से ये आगजनी हुई, आग कैसे लगी, क्या शॉर्ट सर्किट एक कारण था, क्या जानबूझकर आग लगाई गई, इन तमाम पहलुओं पर अब जाँच शुरू हो गई।
हम्म हम्म बिल्कुल देखिए तमाम चीजों को लेकर के जांच जरूर की जा रही है, लेकिन अगर पुलिसकर्मियों की बात की जाए तो फिलहाल किसी प्रकार की कोई हताहत होने की कोई खबर अब तक तो सामने नहीं आई है।
अंकुर।
और आग बुझाने में कितना समय लग सकता है, क्या फायर ब्रिगेड की ओर से कोई अपडेट अब तक सामने आया है?
अब बिल्कुल अंकुर, देखिए आग बुझा ली गई है। करीब डेढ़ घंटे की जद्दोजहद के बाद जो आग पर है वो काबू पा लिया गया था। दमकल की आठ गाड़ियां जो हैं वो मौके पर पहुंची थी। सबसे बड़ी बात ये थी कि जो फायर ब्रिगेड का स्टेशन था वो पत्रकार नगर थाने के निकट था, यानी कि बगल में ही था, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी नहीं हुई। दमकल की गाड़ियों ने करीब एक घंटे के अंदर आग पर काबू पा लिया। किसी भी पुलिस के हताहत की खबर नहीं। अंकुर।
चलिए बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी को साझा करने के लिए। पत्रकार नगर थाने में यह भीषण आग लगी है और इसके साथ ही आपको बता दें कि फिलहाल फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने की कोशिश की गई। हालांकि आग पर फिलहाल काबू पा लिया गया और आ, किसी भी पुलिसकर्मी के हताहत होने की खबर नहीं है। पत्रकार नगर का यह थाना जहां पर भीषण आग लगती है और जानकारी है कि जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त पचास से अधिक पुलिसकर्मी इस थाने में मौजूद थे और फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची, आग बुझाने की कोशिश की गई। वजह की अगर बात की जाए तो फिलहाल शॉर्ट सर्किट वजह माना जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर यह आग लगती है और ये घटना हुई है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि कई डॉक्यूमेंट्स ऐसे जो कि इसमें जलकर खाक हुए हैं। पत्रकार नगर का थाना, यहाँ पर ये भीषण आग लगती है और शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग लगी थी। हालांकि पुलिसकर्मी जो कि यहाँ पर मौजूद थे वो फिलहाल सभी सेफ हैं और कई डॉक्यूमेंट जरूर यहाँ पर जलकर जरूर खाक हुए और फायर ब्रिगेड के द्वारा आग पर काबू पा लिया गया है।